तो कैसे आप सब मैं भी ठीक उम्मीद करती हैं आप भी मज़े में हो गई तो आज की रस्पी नाच्रोस के साथ खा सकते हैं बलकि आप इसे पापर चिप से अपनी इमाजिनेशन से कैसे भी शेयर कर सकते हैं और संबहुत झाना दूस्तों, v ﷺ बजार से लेते why कैन में ईससी काபो चला इसुत्य में परपाइव झाना चली बनाना करते हैं, शुरू करते हैं, तो चली बनाना शुरू करते हैं, इस्के लिए बहुत जरूरू हुता है टमाटर आप अच्छे लाल पकेट खालव सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें जोद दोस्ता करें यह Polie काटने के भागत रखा है आप कोई बिले सकती है आप आम हरी मिच एक से 2 चम स्वेनेगर में से भीगो दें ताकि टैंगी हो जाएं खाने में टीक ही ना लगें साथ में चाहिएगा ओरेगानो जो बहुत अच्छा फ्लेवर देता है एन्हेंस करता है थोड़े चेली फ्लेक्स थोड़ी बेजिल साथ में दोस्तों ऑलिव और अगर आप ऑलिव नहीं आड़ करना चाहते हैं तो आप को अच्छे से बारीक कटी ओंगी सालसा दिब ऊतनी अच्छी तो मैंने दो कप के करीभा अध कर रहे हूं अबारीक करीघ कि अच्छे से च approves which भी आड़ करेंगे आप याज जितना पसंद करती उतना एड़ कर सकती है अब एक कप प्याज एक कप शिम्रामिच और दो कप टमाडर एड़ कर सकती है अब मैं इसमें क्रश्ट गार्लिक यानि कुटा लसन एड़ कर रही हूं इसे मैंने हाथ से कूट लिया था एक टी इसमें औरीगान वाइड किया है थोड़ी से तुल्सी यानि के बेजल बारी जो में हमें आप मिलती है बाजार से वह है अगर बेजल नहीं एड़ करना चाहती है तो खाली ओर इगान ही आड़ कर सकती है अब थोड़ी से स्प्रिंकल करें मैं चिली फ्लेक साथ में दोस्तो में already नमक होता है तो मैंने इसमें दो टेबल-स्पून टवाटो कैचप एक टी-स्पून नमक एड़ किया है हरा दिनिया बहुत अच्छा फ्लेवर देता है सालसा में अब करें सहरा दनिया मैंने आदा कप के करीब एट किया है और यह मोटा काट कर एट किया है अब मैं सबसे लास्ट इंग्रीट डाइट कर रहे हूं ब्लैक पेपर का जिससे बहुत अच्छी सीजनिंग हो जाएगी खुश पर अच्छी आएगी आप सभी चीजों को दो से तीन मिन सालसा डिप बनकर तैयार होगी चन्दे मिन्टों में अगरी तो साथ के साथ कंज्यूम करें से जादन स्टोर नहीं कर सकते कुछ खंटे इस टोर कर सकते हैं लेकिन आपको इसका दूसरा वर्जिन में बतारीं जैसे हम बाजार में लेते हैं कैन में मिलती है वो सालसा डिप प्रिजर्व रहती हैं तो इसे हम कैसे बनाते हैं ये भी बात कर लेते हैं तो इसी बनीवी सालसा जिप को आप कढ़ाई में डालें और अच्छे से पकाएं मैंने इसमें बस थोड़ी सी कैचप और थोड़ा सा ओईल और एड़ कर रही हूं ताकि ये प्रिजर्व हो जाएं अब इसे एक महीनी तक दोस्तों रख सकते हैं फ्रिज में स्टोर करके बस आप इसे दस से पंदा मिनट तक पका लें अच्छे से तो देखिए सालसा जिप बहुत अच्छे से कुक हो गई है इसे अब हम गैस को बन कर देते हैं इसे में 15 मिनट से कुक कर रही थी अब यह त सब्सक्राइब के साथ मैं आप से फिर मिलूंगी तब तक अपना ख्याल रखें सहत बन रहें